Question 11, insert an irrational number between following. यहाँ पर थ्री पार्ट्स दिए हुए हैं, one by three and one by two के बीच में हमें एक इरेशनल नंबर फाइंड करना है। सबसे पहले करना क्या है आपको, इसको कन्वर्ट करना है डेसिमल फॉर्म में। मीन्स वन अपॉन थ्री का डेसिमल रिप्रेजेंटेशन क्या होता है, तो decimal form of one upon three is zero point three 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 dot dot dot. Okay, क्योंकि थ्री ही रिपीट करेगा। वन बाई टू का डेसिमल फॉर्म क्या होता है, decimal form of one upon two is zero point five. हमें फाइंड करना है इरेशनल नंबर। तो आप जानते हैं कि इरेशनल नंबर जो होते हैं नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होते हैं। तो हमें क्या करना है कि इन दो नंबर्स के बीच में हमें एक नंबर फाइंड करना है जो नॉन टर्मिनेटिंग हो और नॉन रिपीटिंग हो। तो इन दोनों के बीच में एक नंबर मिल जाएगा आपको, ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, 0.3 और 5। देखिए डेसिमल के जस्ट आगे देखिए 3 है और डेसिमल के जस्ट आगे क्या है, 5 है। तो 3 और 5 के बीच में कोई नंबर ले लेंगे तो इन दोनों के बीच में नंबर आ जाएगी वो, है कि नहीं। तो one number which is irrational could be 0.4, देखिए 3 और 5 के बीच में ले लिए एक 4, उसके आगे कुछ भी रखिए तो हम यहाँ पर रख देते हैं 1। फिर अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, नॉन रिपीट, देखिए नॉन टर्मिनेटिंग होना चाहिए, मतलब कि बढ़ाते रहेंगे इसको और रिपीटिंग नहीं होना चाहिए। तो हमें कुछ ऐसा पैटर्न बनाना है जो प्रोग्रेसिव हो। देखिए 4 1 लिख दिया हमने, इनके बीच में आ गए हम। अब इसको ऐसे अरेंज करना है, देखिए 4 1 और फिर से लिख दीजिए 4, फिर ये जो 1 था इसको रिपीट कर दीजिए, सॉरी डबल कर दीजिए, फिर 4 को एक बार लिखिए, फिर से 1 1 को डबल ट्रिपल कर दीजिए, मतलब कि 1 को हमें बढ़ाते रहना है और 4 को ऐसे ही रखना है। यहाँ पर हो गया ये 4 टाइम्स, फिर डॉट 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 ऐसे होता रहेगा। तो this number is an irrational number, क्योंकि यहाँ पर रिपीटिशन नहीं हो रहा, ये प्रोग्रेसिव पैटर्न है। तो 0.333 से ये बड़ा है, है कि नहीं। देखिए 0.3 आ रहा है यहाँ पर, 0.4 आ रहा है, तो इससे बड़ा है ये, और इससे छोटा है क्योंकि 0.5 आता है यहाँ पर, डेसिमल के बाद 5 आ रहा है और यहाँ पर डेसिमल के बाद 4 आ रहा है। तो this number is clearly between one by three and one by two. Now the second one, decimal representation of minus two one five is minus zero point four. Okay, zero point minus zero point four है। वन पॉइंट टू का क्या होगा decimal representation? One point two है ज़ीरो पॉइंट फाइव। अब हमें minus zero point four and zero point five के बीच में एक नंबर लेनी है, तो ध्यान दीजिएगा जी, माइनस है, ये निगेटिव है, तो इसका मतलब कि नंबर लाइन पर निगेटिव यहाँ पे होता है, माइनस वन हो गया ये, और ये जीरो हो गया, और ये वन हो गया। तो माइनस जीरो पॉइंट फोर जो है यहीं पर कहीं है, यहाँ पर। तो हम यहाँ, यहाँ और जीरो पॉइंट फाइव जो है यहाँ पे है, तो ये जीरो पॉइंट फोर है माइनस, और ये आपका है जीरो पॉइंट फाइव। अब इन दोनों के बीच में कोई भी एक नंबर ले सकते हैं, तो इन दोनों के बीच में आ जाएगा। तो एक Rational नंबर इन दोनों के बीच में होगा, Irrational नंबर हम पॉजिटिव में ले लेते हैं यहाँ पर, तो जीरो के जस्ट आगे कोई नंबर ले लेते हैं जीरो पॉइंट वन, यहाँ पे मान लीजिए ले लेते हैं, ये पॉइंट ले लेते हैं जीरो पॉइंट वन, तो यहाँ पर ले लेंगे माइनस, सॉरी प्लस में रखेंगे क्योंकि ये जीरो के आगे ले रहे हैं हम, तो जीरो पॉइंट वन। अभी बताइए zero point one minus zero point four से बड़ा है और जीरो पॉइंट फाइव से छोटा है, है कि नहीं? अब हम इसी को बनाएंगे प्रोग्रेसिव पैटर्न, क्योंकि हमें बनाना है Irrational नंबर, तो नॉन टर्मिनेटिंग नॉन रिपीटिंग होना चाहिए। तो वन के आगे कुछ कोई नंबर लिखिए, तो फाइव लिख देते हैं। अब इसके आगे वन लिखिए, फिर से फाइव फाइव को डबल कर दीजिए, मतलब फाइव को इंक्रीज करते रहिए, वन फिर फाइव को हम तीन बार लिख लेंगे, डॉट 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 ऐसे होता रहेगा। तो this number is an irrational number between this two. ऐसे ही आप और भी ले सकते थे, जैसे जीरो पॉइंट टू ले सकते थे आप, आप ले सकते थे कि जीरो पॉइंट टू, फिर यहाँ पे वन लिख लेते, फिर टू लिखते, फिर से वन वन, फिर टू, फिर वन वन, फिर two, one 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 one, dot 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 dot. ये नंबर भी क्या होगी, इन दो नंबर्स के बीच में होगी। अच्छा, हम निगेटिव नंबर भी ले सकते थे, जैसे हम ले सकते हैं कि माइनस जीरो पॉइंट, इससे बड़ा नंबर लीजिए, माइनस जीरो पॉइंट फोर से बड़ा नंबर क्या होगा, जीरो पॉइंट थ्री। उसके बाद आगे पैटर्न बढ़ाते रहिए, पैटर्न बना दीजिए कोई, जैसे zero two zero zero two zero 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 two zero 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 two dot dot dot. तो this number is also lies between this two. Okay, अब चलते हैं थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में जीरो है और जीरो पॉइंट वन है, तो ये ऑलरेडी डेसिमल फॉर्म में दिया हुआ है। तो जीरो और जीरो पॉइंट वन के बीच में हमें एक नंबर लेनी है। अब वो नंबर कौन सा होगा, तो हमें जीरो से बड़ा नंबर कोई लेना है और जीरो पॉइंट वन से छोटा, ये सोचना है आपको। तो हम ले सकते हैं जीरो पॉइंट और यहाँ पर हम यदि जीरो ले लें और यहाँ पे ले लें हम कोई दूसरा नंबर सेवन, लेट सपोज, तो जीरो से ये जीरो पॉइंट जीरो सेवन बड़ा है लेकिन जीरो पॉइंट वन से छोटा है, ठीक है, क्योंकि डेसिमल के, देखिए यहाँ डेसिमल के बाद वन आ रहा है, यहाँ पर डेसिमल के बाद जीरो आ रहा है, तो ये नंबर इस नंबर से स्मॉलर होगी और ये नंबर जीरो जो है जीरो पॉइंट जीरो सेवन से स्मॉलर होगा। तो इसका मतलब कि जीरो और जीरो पॉइंट वन के बीच में यह नंबर आ गई। तो बस आपको ऐसे एक नंबर छोटा सा फाइंड कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर रिपीटेशन हम करेंगे, सॉरी रिपीटेशन नहीं करेंगे बल्कि नॉन रिपीटिंग पैटर्न बनाएंगे, क्योंकि हमें बनाना है इरेशनल नंबर्स। तो जीरो पॉइंट जीरो सेवन लिख दिए हैं। अब इस जीरो जीरो को रिपीट किया जा सकता है, फिर सेवन, फिर जीरो जीरो जीरो, फिर seven, zero zero zero, progressive pattern बना दीजिए। तो this will be an irrational number between this two. ऐसे और भी फाइंड किया जा सकता है, जैसे जीरो पॉइंट यहाँ पे जीरो वन ले लेते, फिर इसके बाद से जीरो जीरो टू, सॉरी सॉरी यहाँ पर आप वन ही लीजिए, सही रहेगा। फिर जीरो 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 वन, फिर जीरो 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 वन, ऐसे डॉट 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 करके बना देते। कोई और भी बना सकते थे आप, जीरो पॉइंट जीरो यहाँ टू ले लेते, फिर zero zero two, zero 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 two, फिर zero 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 two, dot dot dot. तो मतलब बस आपको देखना है कि जीरो और जीरो पॉइंट वन के बीच में होना चाहिए। ऐसे प्रोग्रेसिव पैटर्न बनाएंगे तो that will be an irrational number. Question twelve, insert two irrational numbers between two and three. देखिए जब भी दो नेचुरल नंबर्स के बीच में हमें निकालना हो इरेशनल नंबर्स, तो एक बहुत ही आसान तरीका है। क्या है वो तरीका? जो नंबर दिए रहते हैं उनका स्क्वायर कर लीजिए। तो टू का स्क्वायर क्या होगा? फोर, और थ्री का स्क्वायर क्या होगा? नाइन। अब हमें क्या करना है कि फोर और नाइन के बीच में हमें देखना है कि कौन-कौन से नंबर्स आते हैं। तो यहाँ पर लिख लेंगे four is less than five, five is less than six, six is less than seven and seven is less than eight and eight is less than nine. तो फोर और नाइन के बीच में फाइव सिक्स सेवन एट मिल गए। देखिए ये जो पैटर्न है, हर एक नंबर जो है ऐसे, ये एक असेंडिंग ऑर्डर है, तो हम यहाँ पर स्क्वायर रूट ले लेंगे यदि सबका, तो वो जो स्क्वायर रूट में जो आएंगे नंबर्स वो भी असेंडिंग ऑर्डर में ही होंगे। मतलब हमें हर जगह स्क्वायर रूट ले लेना है। तो root four is less than root five is less than root six is less than root seven is less than root eight is less than root nine. अब यहाँ पर ध्यान दीजिएगा, ये सीक्वेंस भी बिल्कुल फॉलो होती है, मतलब कि रूट फोर लेस है रूट फाइव से, root five is less than root six and root six is less than root seven, बिल्कुल ऐसे पैटर्न है यहाँ पर। लेकिन स्क्वायर रूट फोर आपका टू हो जाएगा, तो two is less than root five and root five is less than root six, और यहाँ पर रूट नाइन की वैल्यू जो है जी थ्री हो जाती है। तो हमने देखिए टू और थ्री के बीच में कुछ इरेशनल नंबर्स फाइंड कर लिए।
ये सारे के सारे क्या है, इरेशनल नंबर्स हैं, क्योंकि ये रूट के बाहर नहीं निकल पाएंगे। तो इनमें से कोई भी दो नंबर्स चूज कर लीजिए, क्योंकि हमें निकालना है टू इरेशनल नंबर्स। तो हम ले लेंगे root five and root six. तो root five and root six are the two irrational numbers between two and three. Thirteen, write two irrational numbers between four upon nine and seven upon eleven. सबसे पहले आप क्या करोगे, इसको डेसिमल फॉर्म में कन्वर्ट करोगे। तो let us write the decimal form of four upon nine. इसका डेसिमल फॉर्म जो होगा वह होगा zero point four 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 dot dot dot. तो फोर ही रिपीट कर रहा है यहाँ पर। सेवन अपान इलेवन का डेसिमल फॉर्म क्या होगा, इसका होगा zero point six three six three six three dot dot dot. तो यहाँ पर six three block of digits, two digits are repeating. Okay, हमें क्या करना है कि टू इरेशनल नंबर्स फाइंड करने हैं। तो पहले पहले आपको सोचना है कि 0.4 और 0.6 के बीच में कोई भी एक नंबर फाइंड करिए, तो हमें मिल जाएगा 0.5। तो 0.5 is one number between 0.4 and 0.6। अब यहाँ पर एक रिपीटिंग पैटर्न बना दीजिए बस, सॉरी रिपीटिंग नहीं, एक ऐसा पैटर्न जो प्रोग्रेसिव पैटर्न हो, वैसा पैटर्न बना दीजिए। तो सबसे पहले यहाँ पर लिख देंगे 0, फिर 5 लिख देंगे एक बार, फिर दो बार 0 लिख देंगे, फिर 5 लिख देंगे, फिर से 0 थ्री टाइम्स, फिर 5, फिर 0 फोर टाइम्स, फिर 5 डॉट डॉट डॉट। तो like this, this is an irrational number. अब हमें एक और फाइंड करना है, तो क्या करेंगे, इन 0.4 और 0.6 के बीच में कोई नंबर लेना है हमें, तो हम ले सकते हैं 0 पॉइंट, देखिए 0.44 और 0.63 के बीच में भी कोई नंबर ले सकते हैं आप। 0.44 और 0.63 के बीच में एक नंबर होगा 0.60, है कि नहीं, 0.60 होगा ना, 0.63 एंड 0.44 के बीच में। अब यहाँ पर इसके आगे जो है प्रोग्रेसिव पैटर्न बना सकते हैं। सिक्स के आगे ले सकते हैं 6, फिर 0 0 6 0 0 0 6 0 0 0 0 6 डॉट डॉट डॉट। तो this, this two numbers are irrational numbers between this two. और केवल यही दोनों नहीं, आप बहुत सारे और भी फाइंड कर सकते हैं। जैसे इन दोनों के बीच में और भी नंबर मिल जाएंगे, जैसे थोड़ा सा हम इसको नीचे कर लें, और भी हमें फाइंड करना है तो हम क्या करेंगे, जीरो पॉइंट, देखिए 4 से थोड़ा बड़ा ले लीजिए, तो 0.4 ले लेते हैं और यहाँ पे फोर्टी, फोर्टी फोर से आगे ले लीजिए, मतलब 45 ले लेते हैं, zero point four five, zero point four five. फिर आप यहाँ पैटर्न बना दीजिए इसके आगे, तो पैटर्न बनाएंगे तो मिलेगा 0 7 Zero zero seven, zero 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 seven, zero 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 seven, dot dot dot. तो ये नंबर भी हो गई क्या इन दोनों के बीच में। ऐसे आप बहुत सारे इन्फाइनाइटली आप प्रैक्टिस करिएगा इसको, you can find. Okay, question 14, find a rational number between root two and root three. हमें एक Rational नंबर फाइंड करना है रूट टू और रूट थ्री के बीच में। तो ध्यान दीजिएगा कैसे फाइंड करेंगे। हमें बस करना क्या है, रूट टू और रूट थ्री के बीच में एक Rational नंबर फाइंड करना है। तो ध्यान दीजिएगा, हम बस क्या करें कि इन दोनों के बीच में, मतलब टू और थ्री के बीच में एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर यदि फाइंड कर लें, मतलब मैं कहना चाहता हूं कि इनके बीच में यदि हम ऐसे कर लें और इसके बीच में हम यहाँ पर एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर फाइंड कर लें, परफेक्ट स्क्वायर नंबर। देखिए अंडर रूट के अंदर यदि परफेक्ट स्क्वायर नंबर होगा तो वह बाहर निकल जाएगा। देखिए रूट टू और रूट थ्री के बीच में हो और परफेक्ट स्क्वायर नंबर हो, मतलब कि टू और थ्री के बीच में एक परफेक्ट स्क्वायर नंबर आपको सोचना है, लेकिन टू और थ्री के बीच में आप सोच पाएंगे ही नहीं, क्योंकि ऐसे पढ़े ही नहीं हैं आप। आपकी जो पढ़ाई हुई है, आपकी जो स्टडी हुई है, जो एजुकेशन हुआ है, वह टू और थ्री के बीच में परफेक्ट स्क्वायर फाइंड करने का तरीका आपको नहीं बताया गया। तो क्या करना है, इन दोनों को हमें लिखना है पहले टू और थ्री। टू और थ्री के बीच में फाइंड नहीं कर सकते तो हम क्या करेंगे, इसमें जीरो जीरो बढ़ा देंगे, टू हंड्रेड एंड थ्री हंड्रेड। तो क्या हम टू हंड्रेड और थ्री हंड्रेड के बीच में परफेक्ट स्क्वायर नंबर फाइंड कर सकते हैं? तो हाँ कर सकते हैं। तो टू हंड्रेड और थ्री हंड्रेड के बीच में परफेक्ट स्क्वायर नंबर क्यों फाइंड करना सर, आप सोच रहे होंगे, क्योंकि हमें तो फाइंड करना है इन दोनों के बीच में एक Rational नंबर। तो देखिएगा सब कुछ एक पैटर्न से चल रहा है, यहाँ पर एवरीथिंग is connected. तो ध्यान दीजिएगा टू हंड्रेड और थ्री हंड्रेड के बीच में एक परफेक्ट स्क्वायर फाइंड करिए, मैं कहता हूं बस फाइंड करिए। क्या मिलेगा हमें, इसके और इसके बीच में परफेक्ट स्क्वायर तीन ही होते हैं बस। पहला होता है टू ट्वेंटी फाइव, इससे बड़ा होता है टू फिफ्टी सिक्स और इससे बड़ा होता है टू एट्टी नाइन। तो ये थ्री नंबर्स टू हंड्रेड और थ्री हंड्रेड के बीच में है। ये बताइए, बस हमें ये करना है कि ये टू हंड्रेड को रूट टू कैसे कर दिया जाए। तो टू हंड्रेड और थ्री हंड्रेड को यदि रूट टू और रूट थ्री में कन्वर्ट कर दिया जाए, और जैसे हम कन्वर्ट करेंगे टू हंड्रेड को रूट टू में और थ्री हंड्रेड को रूट थ्री में, ठीक वैसे ही इन सभी को भी कर लेंगे, है कि नहीं। और यदि हमें करना आ जाए तो काम हो जाए। देखिए कैसे करेंगे, हम इस टू हंड्रेड में यहाँ पर डेसिमल लगा देंगे, यहाँ पर डेसिमल, तो टू पॉइंट जीरो जीरो हो जाएगा। तो हर जगह डेसिमल लगाना पड़ेगा उस सेकंड पोजीशन पर, मतलब कि यहाँ लगाना होगा टू पॉइंट टू फाइव, फिर यहाँ लगाना होगा टू पॉइंट फाइव सिक्स, फिर यहाँ होगा टू पॉइंट एट नाइन।
उसके बाद थ्री पॉइंट जीरो जीरो। अब हमने टू और थ्री ला दिया। देखिए टू पॉइंट जीरो जीरो का मतलब क्या है, टू है, तो हम यहाँ पर इसको इरेज भी कर सकते हैं। लेट मी रिमूव दिस, तो हम लिख सकते हैं टू और यहाँ पे केवल थ्री, ठीक है। तो टू और थ्री हमारे पास आ गया। Okay, I can write only two. Two और थ्री के बीच में हमने ये नंबर्स को फाइंड कर लिया। अब हमें इस टू को रूट में कन्वर्ट करना है, तो, तो हम क्या कर सकते हैं, हर जगह रूट लगा दीजिए तो सब कुछ बराबर रहेगा और एक सीक्वेंस मिल जाएगा। तो यहाँ पर लगा देंगे रूट टू, ये छोटा है रूट टू पॉइंट टू फाइव से, और ये छोटा है root two point five six से, ये छोटा है root two point eight nine से, और ये छोटा है रूट थ्री से। अब देखिए हमने रूट लगा दिया तो हमें ये तीन नंबर्स मिले हैं, और ये थ्री नंबर जो मिले हैं ये परफेक्ट स्क्वायर्स हैं। टू पॉइंट टू फाइव क्या है, परफेक्ट स्क्वायर है, किसका, यदि टू पॉइंट टू फाइव का यदि हम स्क्वायर रूट निकालेंगे तो क्या आएगा, वन पॉइंट फाइव आएगा। इसका मतलब कि हमें मिल गया कि रूट टू से जस्ट बड़ा वन पॉइंट फाइव होगा, और इससे जस्ट बड़ा वन पॉइंट, ये वाला जो नंबर है वो वन पॉइंट सिक्स का है, और ये नंबर जो है वन पॉइंट सेवन का है। तो रूट टू और रूट थ्री के बीच में हमने थ्री नंबर्स फाइंड कर लिए जो Rational नंबर्स हैं। यदि आपको थ्री निकालने होंगे rational number between two root two and root three, तो हम तीनों को लिख सकते हैं। दो निकालना होगा तो कोई दो ले लीजिएगा आप। तो like this, like this you can find between any two rational numbers like this. इसे हमें निकालना होगा यदि रूट थ्री और रूट फोर के बीच में, तो आप क्या करिएगा थ्री हंड्रेड और फोर हंड्रेड के बीच में फाइंड करिएगा कि कौन से ऐसे परफेक्ट स्क्वायर्स हैं, और ऐसे करके फाइंड कर सकते हैं। वैसे ही root five, root seven, root eight, root nine ऐसे करके फाइंड कर सकते हैं इसी तरीके से। Question fifteen, find two rational numbers between two root three and root fifteen. देखिए हमें टू Rational नंबर्स फाइंड करने हैं, तो सबसे पहले हम यहाँ पर इन दो नंबर्स को लिख लेंगे, two root three and root fifteen. ध्यान दीजिएगा हमें इनके बीच में Rational नंबर फाइंड करना है, तो क्या करना होगा, हमें इनके बीच में ऐसे दो नंबर्स फाइंड करने होंगे जो परफेक्ट स्क्वायर्स, जिनका परफेक्ट स्क्वायर हो। तो पहले पहले हम इसको स्क्वायर कर लेंगे। यदि हम इसको स्क्वायर कर लेंगे तो मिलेगा हमें क्या, टू रूट थ्री का स्क्वायर क्या होगा ट्वेल्व, और रूट फिफ्टीन का स्क्वायर क्या होगा फिफ्टीन। तो हमें करना है कि ट्वेल्व और फिफ्टीन के बीच में दो परफेक्ट स्क्वायर फाइंड करने हैं, बट आपको ट्वेल्व और फिफ्टीन के बीच में टू परफेक्ट स्क्वायर फाइंड करना नहीं आता क्योंकि ऐसे हमने स्टडी नहीं किया है। कोई बात नहीं, हमें करना क्या है, इस ट्वेल्व को में दो जीरो बढ़ा दीजिए, ट्वेल्व हंड्रेड, और फिफ्टीन में भी टू जीरो बढ़ा दीजिए। अब हम ट्वेल्व हंड्रेड और फिफ्टीन हंड्रेड के बीच में परफेक्ट स्क्वायर फाइंड कर सकते हैं। तो इन दोनों के बीच में इससे जस्ट बड़ा जो परफेक्ट स्क्वायर होता है वह होता है ट्वेल्व ट्वेंटी फाइव और इससे बड़ा होता है ट्वेल्व नाइन्टी सिक्स और इससे बड़ा होता है थर्टीन सिक्सटी नाइन और इससे भी बड़ा होता है फोर्टीन फोर्टी फोर और उसके बाद तो फिफ्टीन हंड्रेड आ जाता है। तो ये four numbers perfect square numbers होते हैं ट्वेल्व हंड्रेड और फिफ्टीन हंड्रेड के बीच में। अब हमें करना क्या है, हमें इसको बैक ट्रेस करना है, मतलब ट्वेल्व हंड्रेड, ट्वेल्व हंड्रेड को कन्वर्ट करना है टू रूट थ्री में और फिफ्टीन हंड्रेड को कन्वर्ट करना है रूट फिफ्टीन में। तो कैसे करेंगे, यहाँ पर डेसिमल लगा देंगे सेकंड पोजीशन पर, तो ये ऑलरेडी ट्वेल्व हो जाएगा। यदि डेसिमल यहाँ लगाएंगे ट्वेल्व पॉइंट जीरो जीरो करेंगे तो ट्वेल्व हो जाएगा, और यहाँ भी डेसिमल माने कि हर जगह डेसिमल पोजीशन जो है सेकंड पोजीशन पर लगा देंगे, तो ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव यहाँ भी हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ट्वेल्व पॉइंट नाइन सिक्स और ये इससे बड़ा होगा तो ये होगा थर्टीन पॉइंट सिक्स नाइन और ये होगा one fourteen point four four and this is fifteen. अब हमें ट्वेल्व को और फिफ्टीन को रूट में ले लेना है, क्योंकि रूट में लेंगे तभी होगा टू रूट थ्री। जब रूट में लेंगे तो ये सारे रूट में लेना पड़ेगा सबको, तो हो जाएगा यहाँ पर root twelve is less than root twelve point sorry two five is less than under root twelve point nine six is less than under root thirteen point six nine is less than under root fourteen point four four is less than under root fifteen. तो हम यहाँ पर देख पा रहे हैं हमारे पास ये जो नंबर मिला है अंडर रूट के अंडर ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव, यह परफेक्ट स्क्वायर है, लेकिन किसका परफेक्ट स्क्वायर है वही हम यहाँ पर लिखने जा रहे हैं। देखिए रूट ट्वेल्व को लिख सकते हैं इतना, तो हम लिख देंगे यहाँ पर टू रूट थ्री। अब इससे बड़ा है इसका, देखिए twelve point two five perfect square है, मतलब यह स्क्वायर नंबर है किसका, ये स्क्वायर है थ्री पॉइंट फाइव का, तो हम यहाँ पर डायरेक्टली लिख सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव, मतलब जब स्क्वायर रूट निकालेंगे ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव का तो थ्री पॉइंट फाइव मिलेगा। इसके बाद इसका जब निकालेंगे तो आपको मिलेगा थ्री पॉइंट सिक्स और ये है आपका थ्री पॉइंट सेवन का और ये आपका है थ्री पॉइंट एट, आफ्टर that ये रूट फिफ्टीन। हमें निकालना था two rational numbers between two root three and root fifteen, तो इनमें से कोई भी दो ले लीजिए, तो हम इस, इसको और इसको ले लेते हैं। तो root three point five and three point six are two rational numbers between two root three and root fifteen. तो question number sixteen and seventeen ये दोनों सेम तरह के हैं। हमें क्या करना है, एक इरेशनल नंबर इंसर्ट करनी है root five and root seven के बीच में और टू इरेशनल नंबर इंसर्ट करनी है रूट थ्री और रूट सेवन के बीच में। ओके, सबसे पहले फर्स्ट करते हैं सिक्सटीन।
ध्यान दीजिएगा, रूट फाइव और रूट सेवन के बीच में निकालना है एक इरेशनल नंबर। तो क्या करिए कि रूट फाइव का स्क्वायर कर दीजिए, क्या मिलेगा, फाइव मिलेगा। और रूट सेवन का भी स्क्वायर कर लीजिए, क्या मिलेगा, सेवन मिलेगा। हमें फाइव और सेवन के बीच में एक नंबर निकाल लीजिए कोई भी, तो five is less than six is less than seven. अब क्या करिए, सभी का स्क्वायर रूट ले लीजिए, तो स्क्वायर रूट लेंगे तो मिलेगा root five is less than root six is less than root seven. तो हमें ऑलरेडी एक इरेशनल नंबर मिल गया। बहुत सिंपल है, रूट फाइव और रूट सेवन के बीच में रूट सिक्स क्या है, एक इरेशनल नंबर है। चलिए अब हम फाइंड करते हैं सेवनटीन। रूट थ्री और रूट सेवन के बीच में हमें टू रेशनल नंबर निकालने हैं। स्क्वायर कर दीजिए पहले, तो रूट थ्री का स्क्वायर करेंगे तो आएगा थ्री, और रूट सेवन का स्क्वायर करेंगे तो मिलेगा सेवन। अब क्या करिए कि थ्री से बड़ा है फोर, फोर से बड़ा है फाइव, फाइव से बड़ा है सिक्स और सिक्स से बड़ा है सेवन। अब क्या करिए, सबका स्क्वायर रूट ले लीजिए, तो यहाँ पे हो जाएगा root three square root of four square root of five, फिर square root of six square root of seven. ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, अब रूट थ्री से जो बड़ा है वो टू हो गया यहाँ पर, क्योंकि बाहर निकल जाएगा क्योंकि परफेक्ट स्क्वायर है, और यहाँ पर हो जाएगा root five is less than root six is less than root seven. तो आप ध्यान से देखिए, हमें निकालना है टू इरेशनल नंबर्स, तो two is not a not an irrational number, therefore इसको नहीं लेंगे आप, रूट फाइव और रूट सिक्स को ले लेंगे केवल। तो दो हमें इरेशनल में मिल जाएंगे, root five and root six between root three and root seven. Okay, तो इसका आंसर हो जाएगा root five and root six. तो ये बहुत आसान है, इसमें बस स्क्वायर करना है और स्क्वायर रूट ले लेना है, आपको मिल जाएंगे ऑलरेडी नंबर्स। ठीक है, सो यदि आपको कोई डाउट है इन सारे क्वेश्चंस में तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिख सकते हैं, और यदि आपको कोई एक्सरसाइज चाहिए, सोल्यूशन या कुछ भी, तो आप ज़रूर लिखिए। यदि आपको अच्छा लगा इस वीडियो को तो ज़रूर आप कुछ कमेंट में बॉक्स में बताइए। Okay, thank you so much for watching, bye.